Dear students, welcome back. आप देख रहे हैं Pol Science Help channel for political science student और ये कोशिश है उनके लिए जो फर्स्ट टाइम सेमेस्टर एग्जाम दे रहे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी या SOL, IGNOU या अन्य यूनिवर्सिटी के CBCS syllabus के पहली बार essay type exam university exam के लिए, उनके लिए लेटेस्ट थ्री ईयर पेपर एनालिसिस मैं हर सेमेस्टर के लिए लाता हूं। पुरानी जो है ऑलरेडी चैनल पे है, लेकिन ये लेटेस्ट है जिसमें कि लास्ट थ्री इयर्स क्वेश्चन 2019 और 18 के एनालिसिस करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे और गेस भी करने की कोशिश करेंगे। वैसे उस पर बहुत ज्यादा आप निर्भर मत कीजिए क्योंकि सरप्राइजेज हो सकते हैं, लेकिन मेरी एक कोशिश होगी, ईमानदार कोशिश गेस करने की। ये पेपर है POLITICAL THEORY पेपर जो BA HONS फर्स्ट सेमेस्टर का है। So let us begin this discussion. मैंने यहाँ वेबसाइट का एड्रेस दिया है जहाँ से कि आप एग्जामिनेशन गाइड भी जो मैंने मैं रिलीज कर रहा हूँ उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, वेबसाइट पे जा सकते हैं, पीडीएफ नोट्स फ्री में देख सकते हैं और बहुत सारे वीडियो जो मैंने डाउनलोड किए हैं उसका एक पूरा लिस्ट वेबसाइट पे है, वो देख सकते हैं। So let us begin. Uh, सबसे पहले कि आप चूंकि फर्स्ट सेमेस्टर एग्जाम दे रहे हैं, ये एग्जाम ओपन बुक सिस्टम में होगा, अभी भी कोरोना का टाइम चल रहा है, उसमें थोड़ा डिफरेंस है, केवल छह क्वेश्चन होंगे, उसमें से आपको चार चॉइस करने हैं, तो थोड़ा कम हो जाता है, पहले आठ में चार करने होते थे। एक लास्ट में नोट राइटिंग का क्वेश्चन होता था जो थोड़ा बच्चों को बचाता था, लेकिन वो अब नहीं आपके लिए ऑप्शन है, तो वो एक बुरी खबर हो सकती है। आ, लेकिन अच्छी बात यह है कि आप बुक्स को, EXAM GUIDE को, नोट को रेफर कर सकते हैं। इसीलिए मेरी बहुत स्ट्रांग सबको सलाह होती है कि आप pol science help exam guide जो कि बहुत मेहनत से तैयार की गई है, एंड ये कोई बोस्टिंग नहीं है, ये फैक्ट है कि उसमें आपको जो मटेरियल मिलेंगे जिस लेवल का वो नहीं है मार्केट में, और इसीलिए मैं लेके आया हूँ। यदि होता तो मैं ये कोशिश भी नहीं करता। तो आप वो EXAM GUIDE को जरूर अपने पास रखिए, और यदि आप अभी आज कल तक उसको पढ़ना शुरू करते हैं तो एग्जामिनेशन तक पाँच छह बार आप जरूर पढ़ चुके होंगे, आपको लगभग याद हो चुका होगा किस पेज में क्या है, तो आपको हेल्प होगा ओपन बुक सिस्टम में उससे रेफर करने में। उसके पहले मेरी सलाह होगी कि कम से कम पांच छह बार आप जो Pol Science HELP वीडियोज जो प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है फर्स्ट सेमेस्टर का POLITICAL THEORY को, उसको देखिए, आंखें बंद करके देखिए, इस तरह से देखिए कि लास्ट टाइम में आप पांच मिनट में देख जाए, उसको काफी फास्ट करके देखिए, ब्राउज करके देखिए। शुरू में जो है तीस मिनट की वीडियो है उसको आप वन पॉइंट फाइव में देखिए, बाद में उसको टू, टू पॉइंट फाइव में भी जाके देखिए और उसको बहुत तेजी से देखिए, बस मेन पॉइंट्स जो है वो देखिए। इस तरह से जब आप देखेंगे तो पांच से छह या दस बार भी देख जाएंगे। एंड इंटेलिजेंट गेस कीजिए, university exam में ये जरूरत होता है, मैंने आपके लिए यहाँ पे किया है, आप देखेंगे उससे भी कुछ आपको फायदा हो सकता है। अगेन मैं आपको बता रहा हूं कि ये जो है दो एड्रेसेस में दे रहा हूँ, यहाँ पे अवेलेबल होगी इंस्टा मोजो पे जो आप ये साइट देख रहे हैं। इसके अलावा जो वेबसाइट है Pol Science Help dot in, वहाँ पे भी इसकी लिंक अवेलेबल है, तो वहाँ वहाँ से भी आप EXAM GUIDE को नोट कर सकते, डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्री पीडीएफ नोट भी मैं डालूंगा, वो तो आपको फ्रीली अवेलेबल होगी। So this is all about कि क्या एग्जामिनेशन कैसे प्रिपेयर करना है और कैसे Pol Science HELP आपको हेल्प करेगा उसके लिए। यदि हम सिलेबस को देखें तो ये रिवाइज सिलेबस है, ध्यान दीजिए ये फर्स्ट टाइम सेकंड टाइम एक क्वेश्चन आ रही है, 2020 में था, 1920 सेशन से रिवाइज की गई है। इसमें पांच यूनिट हैं। पहला यूनिट जो है वो बेसिक है कि पॉलिटिक्स है क्या या आइडिया ऑफ द पॉलिटिकल। यहाँ पे पॉलिटिक्स पॉलिटिकल में थोड़ा समझिए, पॉलिटिक्स एक नाउन है, द पॉलिटिकल जब हम वर्ड बोलते हैं तो ये एडजेक्टिव हो जाता है। एनीथिंग रिलेटेड टू पॉलिटिक्स जो है वो द पॉलिटिकल कहला सकता है, या जैसे कि पॉलिटिकल फिनोमिना, तो वो ऐसा फिनोमिना जो पॉलिटिक्स से रिलेटेड है, इट्स लाइक दैट. तो उसकी क्या आइडिया है और उसको कैसे हम थ्योराइज करते हैं। थ्योराइज मतलब कि POLITICAL THEORY कैसे बनती है, उसके क्या रिलेवेंस हैं, उसके क्या अप्रोचेज हैं। तो नेक्स्ट यूनिट वही कहता है अप्रोचेज टू POLITICAL THEORY, आप कैसे POLITICAL THEORY बनाते हैं। एक अप्रोच है कि नॉर्मेटिव, नॉर्मेटिव का मतलब ये हुआ जिसमें कि नॉर्म्स हैं, वैल्यूज हैं, बहुत ज्यादा जिसमें बोलते हैं ना कि मोरालिटी, इथिक्स का है, कैसा होना चाहिए, इसको नॉर्मेटिव कहते हैं। जो हिस्टोरिकल का मतलब क्या होता है कि आप हिस्ट्री को एज ए गाइड लेते हैं कि कैसे पॉलिटिकल फिनोमेना, जैसे राज्य है कि उत्पत्ति कैसे हुई, तो वो पहले प्राचीन काल में कैसे थी, फिर मेडिवल काल में और फिर मॉडर्न में कैसे बदलता गया, उससे आप एक पैटर्न ढूंढते हैं और फिर एक अपनी थ्योरी बनाते हैं। ये हिस्टोरिकल अप्रोच है। और इंपेरिकल नॉर्मेटिव का जस्ट उल्टा है, जहां पे कि आप वैल्यूज के बजाय बजाय जो है आप facts, observation, survey, scientific method से डेटा जुटाते हैं और फिर उसको स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करके एक पैटर्न निकालते हैं, कॉजल रिलेशन निकालते हैं और फिर साइंटिफिकली जो है, जैसे लेबोरेटरी में टेस्ट होती है तो आप ह्यूमन लेबोरेटरी में बार बार अपने हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं, इस तरह से अप्रोच। तो नॉर्मेटिव वर्सेज इंपेरिकल एक बहुत बड़ा डिबेट हो जाता है जिसपे क्वेश्चन पूछे जाती है। हिस्टोरिकल से जनरली क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हैं, लेकिन पूछे जा सकते हैं नोट्स में, अब तो नोट आते नहीं। यूनिट थ्री जो है अब ट्रेडिशंस ऑफ POLITICAL THEORY है, मतलब एक ब्रांच ब्रांच आउट हो जाती है पॉलिटिक्स की जो थ्योरी या समझिए मिजाज जो है। अब लिबरल आइडियोलॉजी पॉलिटिक्स में बहुत स्ट्रांग है, पूरी दुनिया में छाई हुई है। मार्क्सिस्ट एक समय, एक समय में स्ट्रांग थी, वो अपोज करती थी जब, लेकिन यूएसएसआर के पतन के बाद वो तो ध्वस्त जैसा हो गया, कुछ कंट्री में है, लेकिन मार्क्सिज्म एज एन आइडिया अभी भी उतना ही रिलेवेंट है, तो उस पे है। एनार्किज्म जो है, आपको शायद पता नहीं होगा, गांधी जी को कई लोग उनके आइडियाज को भी जो है एनार्किज्म से जोड़ते हैं, इनलाइटन आर्किज्म एनार्किज्म से इवन लियो टॉल्स्टॉय को, तो ये भी बहुत ही एक इंटरेस्टिंग आइडिया है। और ये एनार्किज्म जो वर्ड पे मत जाइए कि कोई बहुत एनार्किस्ट है, वो बहुत ही अच्छी आइडिया है एक तरह से, तो वो पढ़नी है आपको। कंजर्वेटिव, कंजर्वेटिव भी सुनने में बड़ा दकियानुसी लगता है, लेकिन दकियानुसी नहीं, अभी वर्ल्ड के जितने बहुत बड़े बड़े अच्छे पार्टी हैं वो कंजर्वेटिव पार्टी हैं। जैसे अमेरिका में जो रिपब्लिकन पार्टी है वो कंजर्वेटिव है, ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पार्टी है, क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक पार्टी जो पूरे यूरोप में शासन करती है वो कंजर्वेटिव है। तो कंजर्वेटिव जो आइडियोलॉजी है जो एक तरह से लिबरलिज्म से ही निकली है उस पर भी पढ़नी है। यूनिट फोर जो है वो क्रिटिकल पर्सपेक्टिव आपको POLITICAL THEORY में पढ़नी है, जो फेमिनिस्ट है। क्रिटिकल मतलब कि ये जनरल जो मेन स्ट्रीम जो आइडियोलॉजी है उसके क्रिटिक होते हैं, वो उसमें बुराई ढूंढते हैं, एक अलग तरीके से जो है एक अलग पर्सपेक्टिव से पॉलिटिक्स को देखते हैं। उसमें फेमिनिज्म है और पोस्ट मॉडर्न जो पोस्ट मॉडर्निज्म है जो कि बहुत अभी इंपॉर्टेंट होती जा रही है। फेमिनिज्म भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से फेमिनिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है। और लास्ट में ये आपको एक नया टॉपिक ऐड किया गया, पहले नहीं था, पहले डेमोक्रेसी था, उसको अगले सेमेस्टर में भेज दिया गया है। यहाँ idea of the political community और पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन है, इस पे मैं वीडियो आज ही रिलीज कर रहा हूँ, आप उसको भी देख सकते हैं। पॉलिटिकल कम्युनिटी क्या है, बहुत बेसिक आइडिया है। जब लोग जुटते हैं इस तरह से कि अपने पावर को पूल करते हैं पॉलिटिक्स के पर्पज से और उसको उस पावर को पूल पावर को पॉलिटिकली यूज करते हैं, तो हम उसको पॉलिटिकल कम्युनिटी कहते हैं। मोस्ट सिंपल वे में समझिए कि नेशन स्टेट एक तरह का पॉलिटिकल कम्युनिटी है। तो इस तरह से आप पॉलिटिकल कम्युनिटी और पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन ये है कि क्यों आप स्टेट या गवर्नमेंट के लॉ या ऑर्डर को माने, उसका बेसिस क्या है, उसको पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन बोलते हैं। कि कोई के बोलेगा कि क्यों हम गवर्नमेंट के ऑर्डर को माने, क्यों हम लॉ को माने, तो वो जो क्यों का जो क्वेश्चन है जवाब, वो पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन के कॉन्सेप्ट से आता है। सो दिस ऑल द जो आपके सिलेबस हैं। अब इस पे एक एक करके हम लोग देखेंगे कि क्या तीन साल में क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला यदि यूनिट देखें तो what is politics and theorising the political है। जैसा मैंने आपको बोला कि पॉलिटिक्स का आइडिया, इस पे ही आपको क्वेश्चन पूछा सकता है। 2018 में देखिए, define politics, critically examine the power view of politics. अब यहाँ पर थोड़ा रुक करके देखिए कि पॉलिटिक्स यदि आपको बोले क्या है, तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि politics is the game of power, कि पावर को एक्वायर करना, उसको यूज करना समाज के भले के लिए पॉलिटिक्स है। ये एक डेफिनेशन है। लेकिन जब आप POLITICAL SCIENCE के स्टूडेंट बने हैं ऑनर्स में, तो आपको कई जो है तरीके से पॉलिटिक्स को समझने की जरूरत है। इसका सबसे जो जनरल, जैसे मुझे लगता है कि ऑक्सुट ने जो कहा कि attending to the general arrangement of a set of people when chance और चॉइस हैव ब्रॉट टुगेदर, मतलब कि अब इससे अधिक जनरल डेफिनेशन नहीं हो सकता कि एक समूह है लोगों का, उसको उसके जो सोशल अरेंजमेंट के बारे में जो कुछ भी हो पॉलिटिक्स है, और वो लोग जो है बाय चांस या चॉइस इकट्ठे हुए हैं। तो ये पॉलिटिक्स का, या उसका दूसरा एक पैमाना देखिए कि ईस्टन ने डेफिनेशन दिया, डेविड ईस्टन ने, कि पॉलिटिक्स क्या है, तो ऑथोरिटेटिव एलोकेशन ऑफ वैल्यू है। इन सबको मैं यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं, मैंने एक वीडियो में किया है और मुझे मन है कि एक और वीडियो बनाऊं, लेकिन आप समझिए कि पॉलिटिक्स वहां शुरू होता है जहां एक से दो व्यक्ति हो जाते हैं, अकेला व्यक्ति में पॉलिटिक्स नहीं होता। और पॉलिटिक्स वहां शुरू होता है जहां ये होता है कि किसकी बात मानी जाएगी और किस पर्पस से, किसको क्या मिलेगा। जो जो कि हेराल्ड लासवेल ने कहा कि Who gets what when and how, ये पॉलिटिक्स है। तो यहाँ पॉलिटिक्स हो जाती है, इसलिए लोग बोलते हैं ऑफिस में क्या पॉलिटिक्स चल रहा है, किसको वो पोजीशन मिल रही है, किसको वो अवार्ड मिल रहा है, किसको वो फेवर मिल रहा है, किसको रिसोर्सेज मिल रहे हैं। ये डिसीजन जो होता है, जैसी कलेक्टिव डिसीजन होती है, डायलॉग डिस्कशन होता है, कंसेंसस होती है, समूह में कैसे फैसला लिया जाता है, ये सब पॉलिटिकल के दायरे में आ जाता है। तो ये डिफाइन पॉलिटिक्स है। और पावर व्यू ऑफ पॉलिटिक्स जो आपको मैंने पहले बोला कि पॉलिटिक्स और पावर ऐसा घुला मिला है कि आप दोनों को लगभग एक जैसा समझ सकते हैं कि politics is the game of power. मतलब यदि आप कहिए कि दो चीजों से पॉलिटिक्स का साइन पोस्ट है, तो एक है इंटरेस्ट, मतलब हमारा क्या इंटरेस्ट है, हित है, और दूसरा पावर। जिसके पास पावर होता है वो अपने इंटरेस्ट को प्रिवेल कराता है ग्रुप में, ये पॉलिटिक्स है, वन व्यू है। देन 2019 में क्वेश्चन है discuss the concept of political theory. अब यहाँ पे आ गया ये थ्योराइजिंग द पॉलिटिकल से कि POLITICAL THEORY क्या है। अब थ्योरी एक तरह का ग्रैंड रिफ्लेक्शन है किसी चीज के बारे में। यदि आप सिस्टमेटिकली कोई प्रपोजिशन कहते हो, जैसे आप कहते हो कि सूरज पूरब में इसलिए उगता है कि अर्थ जो है पश्चिम से पूरब अपनी धुरी पे घूमती है, तो ये एक प्रपोजिशन है। तो इस टाइप के जब आप प्रपोजिशन देते हो बहुत सारे एनालिसिस करके, उसको टेस्ट करके, तो ये थ्योरी होती है। जैसे न्यूटन का लॉ है मोशन, तो वो एक थ्योरी है। इसी तरह POLITICAL THEORY दी जाती है, जॉन रॉल ने दिया थ्योरी ऑफ जस्टिस। तो इस तरह से POLITICAL THEORY क्या है, discuss the relevance in political science. Of course मतलब कि बहुत रिलेवेंस है। अब कोई बोलेगा साइंस में न्यूटन के थ्योरी का क्या रिलेवेंस, उसी तरह POLITICAL SCIENCE में POLITICAL THEORY का क्या रिलेवेंस है, तो इस पे आप लिख सकते हो। देन 2020 में क्वेश्चन है do you think understanding of power is essential to understanding politics. फिर वही है कि पावर व्यू ऑफ पॉलिटिक्स। तो जैसा मैंने आपको बोला कि पॉलिटिक्स को समझने के लिए पावर को समझना जरूरी है। पावर का क्या कॉन्सेप्ट है, बहुत सिंपल वे में तो आप ये कह सकते हो पावर है, यदि मेरा पावर तुम्हारे ऊपर है तो तुम वो काम करोगे जो मैं तुमसे करवाना चाहूंगा, भले तुम उसको करना चाहो या नहीं। ये पावर है, power of A over B. लेकिन ये बहुत सिंपल है। हाना आर्डेंट जो है वो बहुत बड़ी थिंकर थी जर्मनी की, उन्होंने पावर का एक अलग अलग डेफिनेशन दिया। उन्होंने कहा कि पावर जो है वो को क्रिएशन है, जब एक समूह में व्यक्ति बातचीत करके कम्युनिकेशन से मिल करके कोई चीज क्रिएट करता है तो वो पावर है, ताकत है। और इसको कई लोग इसको मानते हैं पॉजिटिव व्यू ऑफ पावर। और इसके मतलब कि सैकड़ों डेफिनेशन है पॉलिटिक्स में पावर के, एक रेंज से लेके दूसरे रेंज तक। तो उसके उसको यदि समझना बहुत जरूरी है, जितने रेंज है पावर के उतने ही रेंज है पॉलिटिक्स के। तो ये क्वेश्चन उससे रिलेटेड है। ये मैंने EXAM GUIDE में इन सबको मैंने बहुत मेहनत से कोशिश की है कि आपको सिंपल वे में सिंपल इंग्लिश में लिखें, आप उसको देखिएगा तो आई होप कि आपको उससे कुछ समझ में आएगी, और इवन कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी। मेरी जो गेस है इसको देखने के बाद, और भी मैंने कुछ क्वेश्चन देखे हैं, मेरी गेस है कि शायद इस बार जो है इस, ये क्वेश्चन इस टाइप का आ सकता है कि discuss the idea of the political, जो अभी डिस्कस कर रहे थे कि पॉलिटिक्स क्या है, द पॉलिटिकल मतलब एडजेक्टिव लगा दिया तो पॉलिटिक्स से समझ लीजिए। How can we theorise the political, और इसमें दूसरी पूछ भी जुड़ गई कि कैसे हम थ्योराइज करते हैं पॉलिटिक्स को, कैसे थ्योरी मतलब क्या होता है, POLITICAL THEORY क्या है, कैसे थ्योराइज करते हैं। इस पे मैंने पूरा जो EXAM GUIDE में लिखा है, आप उसको रेफर कर सकते हैं। So this is the first theme.
अब यदि हम सेकेंड थीम को देखें, अप्रोचेस टू POLITICAL THEORY, तो जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि नॉर्मेटिव क्या होता है, इंपेरिकल कैसे काटता है, ये नॉर्म वैल्यू है, ये प्रिस्क्रिप्टिव है, आउट टू शुड बी, तो इंपेरिकल फैक्चुअल है, fact, data collection, scientific analysis, यहाँ साइंस घुस जाता है, स्टैटिस्टिक्स घुस जाता है, इसको मॉडर्न कह सकते हैं, ये ट्रेडिशनल है, लेकिन ऐसा मत समझिए कि नॉर्मेटिव ट्रेडिशनल है तो बहुत पीछे है। In fact political theory by its nature should be normative, ये आपको समझना चाहिए। एंड हिस्टोरिकल हमने आपको ऑलरेडी बताया। 2018 में क्वेश्चन है what is normative political theory, norm, value, prescription, ought to, कैसा होना चाहिए, समाज कैसा होना चाहिए, लोगों को कैसा बिहेव करना चाहिए। ये जो व्यू है जब हम पॉलिटिक्स को देखते हैं उससे थ्योराइज करते हैं, प्लेटो ने किया, अरिस्टोटल ने किया, इवन गांधी जी ने किया, वो सब सब नॉर्मेटिव POLITICAL THEORY है। Provides its explanation with a special reference to communitarianism, ये क्वेश्चन को मैंने EXAM GUIDE में बहुत अच्छे से कवर किया है। ये थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है। कम्युनिटेरियनिज्म का मतलब ये होता है जहां कम्युनिटी फीलिंग को बढ़ा बढ़ावा दिया जाता है, इंडिविजुअल के ऊपर जो है सोसाइटी को एक ऑर्गेनिक होल माना जाता है, माना जाता है कि इंडिविजुअल उसी तरह से सोसाइटी का पार्ट है जैसे अंग का पार्ट हाथ पैर होते हैं, तो उसमें प्राइमेसी जो है वो कम्युनिटी को दी जाती है, कम्युनिटी ड्यूटी, इंडिविजुअल अपने को सेक्रीफाइस करने के लिए सोसाइटी के इंटरेस्ट के लिए रेडी होना चाहिए। तो ये जो व्यू है वो कम्युनिटेरियनिज्म है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग ब्रांच है नॉर्मेटिव POLITICAL THEORY का। हर नॉर्मेटिव पॉलिटिकल थ्योरिस्ट ने इस बात को बहुत वैल्यू दिया है कि आदर्श समाज कैसा होना चाहिए, गांधी जी से लेके प्लेटो तक जो है, तो ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग पार्ट बनता है नॉर्मेटिव POLITICAL THEORY का कम्युनिटेरियनिज्म। 2019 में क्वेश्चन है explain the difference between normative and empirical approaches to study of politics. ये तो एकदम run of the mill question है, नॉर्मेटिव वर्सेस इंपेरिकल। ये तो मेरा वीडियो देख लीजिए, नॉर्मेटिव वर्सेस इंपेरिकल पूरा क्वेश्चन आप लिख सकते हैं। Analyse normative and empirical approaches to political, ये भी मेरा जो वीडियो है नॉर्मेटिव एंड पॉलिटिकल, उससे मतलब ये दोनों क्वेश्चन तो एक है, ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है, इसको मैंने अलग तरीके से डील भी की है। मेरी गेस इसमें यह है कि explain the difference between normative and empirical approaches to the study of politics, मतलब जो एक घिसा पिटा क्वेश्चन है शायद इस बार आ सकता है, इस टाइप की टफ क्वेश्चन नहीं आएगी, लेकिन यदि आएगी तो एग्जामिनेशन गाइड में ये है। और एक और मैंने जो उसके डिफरेंट जो ब्रांचेज हैं नॉर्मेटिव के, उसको भी एक अलग क्वेश्चन मैंने कवर किया है। यदि हम थर्ड यूनिट देखें तो यह है ट्रेडिशन ऑफ POLITICAL THEORY, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इससे आपको दो क्वेश्चन रहेगा, liberal, Marxist, anarchist and conservative. उसमें भी जो लिबरल मार्क्सिस्ट से एक एक क्वेश्चन होने की ज्यादा चांस है, एनार्किज्म कंजर्वेटिव को शायद छोड़ दें, लेकिन मेरी गेस इस बारे की शायद एनार्किज्म को ले लें। तो 2018 में क्वेश्चन है कि discuss the elements of liberalism. तो लिबरलिज्म तो पूरी दुनिया में फाई छाई हुई है, अमेरिका यूरोप उसके बड़े जनक हैं, वाहक हैं, और लिबरल डेमोक्रेसी पूरी दुनिया में है। लिबरलिज्म का ही जो इकोनॉमिक आर्म है वो कैपिटलिज्म है, जो लिबरल या नियो लिबरल कैपिटलिज्म, उसी को ग्लोबलाइजेशन कह सकते हैं, एक्सपेंशन उसका वर्ल्ड वाइड हो गया है। तो अभी तो पूरी दुनिया लिबरलिज्म के साय में जी रही है, हम लोग भी। तो उसके क्या आइडिया है, आइडियोलॉजी है जो सेवनटीन सेंचुरी में जॉन लॉक और हॉब इन सब के थॉट से, एडम स्मिथ से निकल के आई, तो ये आपको पूछा गया है what according to you are its major challenges. ये मैंने डील किया है बहुत डिटेल में एग्जामिनेशन गाइड में।
आपको पता है कि अभी लिबरल को एक तरह से गाली दी जाती है, इंडिया में भी लोग बोलते हैं तुम लिबरांडू हो। तो ये क्यों ऐसा बना कि लिबरलिज्म से लोग इतनी घृणा क्यों करने लगे? ये इसका चैलेंज है। इसमें कुछ छद्म है, कुछ छिपा हुआ है, कुछ ऐसा हिपोक्रेसी है जो बहुत लोगों को पसंद नहीं आती है। कहने को ये इक्वलिटी, राइट्स, जस्टिस की बात करता है, लेकिन ये वो इक्वलिटी किसके लिए, जस्टिस किसके लिए? भूखे नंगों को छोड़ देता है, जो स्ट्रॉन्ग कैपिटलिस्ट क्लास है उसकी लिबर्टी है, उसकी जस्टिस है, उसका राइट है, एंड ऑल इन सब चैलेंज को हमने जो है डील करने की कोशिश की है। Elaborate on the principles of themes of anarchism. अब आप देखिए कि यहाँ एनार्किज्म पे फुल क्वेश्चन पूछा और एक ही बार पूछा है पिछले पांच सालों में, वो ये है कि क्या है एनार्किज्म, उसके क्या थीम है और उसकी रिलीवेंस जो है एनार्किज्म की कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में क्या है। एनार्किज्म का एक लाइन में समझिए तो ये कहती है कि भाई हमें किसी भी ऑर्गेनाइज्ड या हायरार्किकल या पावर बेस्ड अथॉरिटी की जरूरत नहीं है जो कि हम पे शासन करे। इंडिविजुअल में वो ताकत है कि अपना खुद का लाइफ और समूह में जो है पीसफुली हार्मोनी लव के साथ रह सकता है बिना किसी सत्ता के। तो सत्ता को जो नकारती है और जो सोचती है कि बिना सत्ता के हम पीसफुली रह सकते हैं, वो एनार्किज्म है। कितना ब्यूटीफुल आइडिया है, लेकिन क्या ये संभव है? इसलिए लोग इसको यूटोपिक मानते हैं। तो एक क्वेश्चन आप देखिए कि लिबरलिज्म से है, दूसरा क्वेश्चन एनार्किज्म से है। 2019 में तीन क्वेश्चन पूछ दिया है। पहला जो है मार्क्सिस्ट व्यू क्या है पॉलिटिक्स का, तो मार्क्सिज्म पे तो मैंने एक वीडियो भी डाला है, पूरी क्वेश्चन भी मैंने डील की है EXAM GUIDE में कि बेसिक थॉट क्या है मार्क्सिज्म का। सबसे समझिए कि स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल थिंकिंग यदि नाइनटीन सेंचुरी की थी तो मार्क्सिज्म थी, with special reference to class struggle. तो मार्क्सिज्म का पूरा जो थ्योरी ही क्लास स्ट्रगल का है। मार्क्सिस्ट जो थ्योरी ऑफ हिस्ट्री, मार्क्स ने कहा कि history is nothing but the history of the class struggle. तो क्लास स्ट्रगल जो है, जो capitalist and labour class, have have versus have not, rich versus poor, उसी का जो पूरा संघर्ष है वही पॉलिटिक्स को दर्शाता है। तो वो आपको पूछा गया है। मार्क्सिज्म पे एक क्वेश्चन है। अब यहाँ देखिए लिबरलिज्म एनार्किज्म पे था, तो यहाँ मार्क्सिज्म और फिर लिबरलिज्म पे है, लिबरलिज्म और मार्क्सिज्म। और यहाँ पे जो है historical intellectual evolution of conservatism, तो यहाँ पे कंजर, तो तीन पूछ दिया, लिबरलिज्म, मार्क्सिज्म, कंजर्वेटिज्म। यहाँ पे लिबरलिज्म एंड एनार्किज्म। और 2020 में देखिए तो discuss Marx view on alienation. अब यहाँ पे मार्क्सिज्म का एक अलग जो कॉन्सेप्ट है कि कैसे वर्कर, जो इंडस्ट्रियल वर्कर होता है, वो अपने वर्क से ही, अपने प्रोडक्ट से ही अलगाव फील करता है, उसको समझ में नहीं आता वो क्या बना रहा है, क्योंकि वो एक पार्ट बनाता है छोटा। जैसे कि एक कार को देख करके सेवरले कार, मान लीजिए पचास लाख की कार है, तो जो लेबर उसका एक छोटा सा नट को टाइट कर रहा है वो समझ भी नहीं पाता कि ये कार मैंने ही बनाया है या मेरा योगदान है, और उस कार को चढ़ने की भी उसकी हैसियत नहीं है। तो उस प्रोडक्ट से, उस प्रोसेस से कैसे एक वर्कर अपने को अलगाव फील करता है और उससे उसके जीवन पे क्या असर पड़ता है, ये एलिनेशन है। तो इस पे क्वेश्चन है कि discuss Marx view on alienation, is it relevant today, give reason. बहुत रिलेवेंट है और एलिनेशन बढ़ती जा रही है इस कंज्यूमरिज्म के दौर में, जहां पे कि हर चीज जो है मटेरियलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाता है, इवन ह्यूमन रिलेशन को, तो एलिनेशन बढ़ रहा है। तो यहाँ एक क्वेश्चन देखिए मार्क्सिज्म पे आ गया, दूसरा क्वेश्चन जो है लिबर्टेरियनिज्म पे है, जो कि एक तरह का नया लिबरलिज्म है। लिबर्टेरियनिज्म ये है जहां पे कि एकदम से माना जाता है कि व्यक्ति को एकदम बिल्कुल खुला छोड़ दो, लगभग एनार्किज्म जैसा। स्टेट को बिल्कुल ये नकारते हैं, टैक्स नहीं होना चाहिए, आदमी को पूरा फ्रीडम है कि अपना जिस तरह से अपना इकोनॉमिक एंड सोशल लाइफ जिस तरह से जिए वो ऐसा जिए। तो वो लिबर्टेरियन व्यू है, उसके बारे में पूछा गया है। One of the strand of liberalism है। मैंने EXAM GUIDE में कोशिश की है कि सारे जो स्ट्रैंड है लिबरलिज्म के उसको एक एक करके आपको बताऊं। ये क्वेश्चन मैंने एक डील किया है और ये कैसे डिफरेंट है वेलफेयर लिबरलिज्म से, जिसको सोशल लिबरलिज्म कहते हैं, ये भी मैंने EXAM GUIDE में डील किया है। तो आप यहाँ देखिए तो मार्क्स और लिबरलिज्म, तो लिबरल मार्क्स, इस तरह से कॉम्बिनेशन बना के देते हैं। मुझे लगता है इस बार मार्क्सिज्म और लिबरलिज्म पे दो क्वेश्चन देंगे। पहला क्वेश्चन हो सकता है discuss the core principle of Marxist view of politics, simple है। Discuss its relevance in contemporary time, ये बहुत इंपॉर्टेंट है अभी समझना कि क्या आज के समय में मार्क्सिज्म हम लोग रिलेवेंट है या नहीं। दूसरा जो कोर प्रिंसिपल ऑफ लिबरलिज्म पे आपको पूछा सकता है और इसके जो डिफरेंट स्ट्रैंड हैं, जैसे मैंने आपको बताया क्लासिकल लिबरलिज्म से शुरू हुई, फिर ये सोशल या वेलफेयर लिबरलिज्म में डेवलप हुई जिसको मॉडर्न लिबरलिज्म बोलते हैं, फिर वो जो है नियो क्लासिकल या लिबर्टेरियन में बदल गई, जिसको कि मैंने अभी थोड़ा आपको एक्सप्लेन किया। तो इस तरह से जो डिफरेंट स्ट्रैंड है उसी से एक ब्रांच निकल के कंजर्वेटिज्म भी बनता है, वो क्लासिकल लिबरलिज्म से ही निकला हुआ ब्रांच है जिसको कंजर्वेटिज्म बोलते हैं। तो इस तरह से जो डिफरेंट स्ट्रैंड है उस पर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। So this is my guess कि एक मार्क्सिज्म से और एक जो है लिबरलिज्म के डिफरेंट स्ट्रैंड से और बेसिक उसके जो थॉट है उस पर हो सकता है। तो ये जो है सबसे बड़ा जो थीम है वो थीम टू है, दो क्वेश्चन वाला। अब यदि हम देखें कि जो फेमिनिस्ट और पोस्ट मॉडर्न जो दो क्रिटिकल है, ये थोड़ा सा बहुत ज्यादा इससे नहीं पूछते हैं, फेमिनिज्म से लगातार पूछ रहे हैं। 2018 में क्वेश्चन है discuss in detail the feminist perspective in political theory. Note लिखने आता था पोस्ट मॉडर्न पे, अब तो और नोट है नहीं। फिर यहाँ पे देखिए 2019 में examine difference between sex and gender from feminist perspective. आपको पता होना चाहिए, अब तक आपने पढ़ा होगा कि फेमिनिस्ट मानते हैं कि सेक्स जो है वो तो बायोलॉजिकल फिनोमेना है, कोई एक मेल होगा कोई फीमेल होगा, लेकिन जेंडर कि वुमेन एंड मैन जो बना दिया जाता है वो कोई पैदा नहीं होता, कोई पैदा मैन के रूप में नहीं होता है। इसका कहने का मतलब क्या है कि जो मस्कुलिन एट्रीब्यूट है कि मैन ऐसा होगा कि उसको दर्द नहीं होगा, ये सब सोशल कंस्ट्रक्ट है, ये कोई आर्टिफिशियल है, ये सब ऐसा नेचर नहीं कुछ नहीं है। मर्द को भी दर्द होता है और वुमेन को भी दर्द नहीं हो सकता है। तो इस टाइप का जो फेमिनाइन मस्कुलाइन जो ऐसे बनाया गया है, कंस्ट्रक्ट किया गया है कि वुमेन को घर बनाना चाहिए, बच्चे पालना चाहिए, वो गुड्डे गुड़ियों से खेलेंगी एंड ऑल, मर्द कंपिटिटिव होंगे, वो फिजिकल एक्सरसाइज करेंगे, ये सब जो है नहीं मानते हैं। फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव में कहा जाता है कि जेंडर एक सोशल कंस्ट्रक्ट है, सेक्स जो है बायोलॉजिकल है, मैन वुमेन जो है बनाया जाता है, क्रिएट किया जाता है सोसाइटी द्वारा। अगेन जो है पोस्ट मॉडर्निज्म पे क्वेश्चन है, discuss various school of feminism. तो आप देखिए मेन क्वेश्चन केवल फेमिनिज्म पे पूछा गया है, ये ये मैंने जो है डील किया है फेमिनिज्म पे पूरी एक मैंने ऐसे टाइप क्वेश्चन लिखी जिसमें कि सारी चीजें आपको कवर हो जाती है, डिफरेंट स्कूल्स भी हो जाते हैं उसमें, या डिफरेंट स्ट्रैंड कह लीजिए, लिबरल फेमिनिज्म है या रेडिकल फेमिनिज्म है, थर्ड वे फेमिनिज्म है एंड ऑल।
मेरी गेस है कि इस टाइप का क्वेश्चन पूछ सकते हैं। द पर्सनल इज पॉलिटिकल, ये भी एक नारा फेमिनिज्म ने दिया था, जैसे उन्होंने सेक्स जेंडर पे दिया। इसका कहने का मतलब क्या है कि ये जो बांट दिया गया था ना लिबरलिज्म में कि प्राइवेट स्पेस जैसे मैरिज है, फैमिली है, इवन सिविल सोसाइटी है, मार्केट है, वो एक अलग है और पॉलिटिक्स पब्लिक लाइफ जो है सेपरेट है। तो उस ग्लास वॉल को वो तोड़ते हैं, वो कहते हैं नहीं ये धोखा है लिबरलिज्म का कि वहां तो तुम इक्वालिटी और राइट्स की बात करते हो और अपने घर में ही अपने औरतों को इक्वालिटी राइट्स नहीं देते हो। तो उनका कहना है कि घर में पॉलिटिक्स शुरू होती है, जो जो मैन वुमेन के बीच का रिलेशन है वो पावर रिलेशनशिप है और जहां पावर होगा वहां पॉलिटिक्स होगी, इसलिए पर्सनल इज पॉलिटिकल। तो इस स्टेटमेंट को आधार बना करके फिर आपको लिखना वही है, डिफरेंट स्कूल्स ऑफ फेमिनिज्म या फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव को एनालाइज करना है। तो ये जो है क्वेश्चन बन सकता है। यदि नेक्स्ट देखें तो द आइडिया जो लास्ट है वो है idea of the political community, political obligation. ये तो मैं आज ही वीडियो रिलीज कर रहा हूं, आप इसको देख पाए होंगे या देख रहे होंगे। तो 2017 में क्वेश्चन जो है, अब इसमें क्या प्रॉब्लम है कि ये चूंकि पिछली साल ही आई है तो पॉलिटिकल कम्युनिटी पे कोई आपको हिस्ट्री तो मिलेगा नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं है। केवल 2020 में एक क्वेश्चन आप देख सकते हैं, write an essay on the idea of political community. ये पूरा मैंने जो है EXAM GUIDE में इसको डील किया है, आज की जो वीडियो है उसमें मैंने डिटेल में बताया है, मैंने अभी आपको इसका डेफिनेशन भी इंट्रोडक्शन में बताया। 2017 में मैंने पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन का लिया है, जो उस समय सेकेंड टर्म में ये पेपर होती थी। 2017 में do we have a political obligation to obey the state, मतलब why should we obey the state या government, why should we obey the law. कोई ट्रैफिक लॉ उसको क्यों पालन करना चाहिए, कोई कानून बनता है उसको हमको क्यों मानना चाहिए, केवल इसलिए नहीं कि पुलिस पकड़ लेगी नहीं मानेंगे, लेकिन उसका कोई मोरल बेसिस भी है। इस पर इसको पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन का कॉन्सेप्ट बोलते हैं। और यदि नहीं माने तो उसका क्या स्कोप है, इसको सिविल डिसोबीडियंस कहते हैं, जो गांधी जी ने भी हमें बताया। यदि हम किसी लॉ को तोड़ते हैं, मान लो उन्होंने सॉल्ट लॉ को तोड़ा, तो जैसे अभी कृषि कानून के अगेंस्ट में किसान खड़े हो गए, तो क्या ग्राउंड होना चाहिए जहां पे कि आप गवर्नमेंट के लॉ को नहीं माने, उसको सिविल डिसोबीडियंस कहें या डिसेंट करें, ये भी पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन का पार्ट है। तो इस पे क्वेश्चन है कि क्या ग्राउंड है सिविल डिसोबीडियंस के। और ये तो मैंने तो यहाँ गेस की जहां तक बात करें तो what do you mean by political community ऐसा पूछ सकते हैं इस बार भी, and discuss the concept of political obligation in the context of political community, क्योंकि यदि आप पॉलिटिकल कम्युनिटी के पार्ट हैं तभी आपका मोरल ऑब्लिगेशन बनता है कि आप सरकार के लॉ एंड ऑर्डर को माने। तो क्या है, दोनों क्वेश्चन को मिलाया जा सकता है, पॉलिटिकल कम्युनिटी और पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन को, इस तरह से मैंने गेस किया है। So this all I wanted to say students, I hope कि मैंने बहुत कुछ आपको बताया भी है, बहुत तेजी से बताया है, लेकिन यदि आप इस वीडियो को दो तीन बार देखेंगे तो आप लगभग एक ओवरव्यू मिलेगा कि ये क्वेश्चन का इसेंस क्या है, इसके बारे में भी आपको मिलेगा। केवल मैंने ये नहीं बताया कि क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं और क्या पूछे जा सकते हैं, लेकिन उसके पीछे जो थॉट है उसको बहुत नटसेल में मैंने बताने की कोशिश की है। इसका एलोबरेशन आप डिफरेंट मेरे वीडियोज में देख सकते हैं और इसके क्वेश्चन आंसर एक्चुअल आप एग्जामिनेशन गाइड में दे सकते हैं, जो आज ही रात में रिलीज कर रहा हूँ। सो ओके, गुड विशेस। और ये अगेन मैं आपको दे रहा हूँ, ये लिंक है, इनफैक्ट वेबसाइट पे भी आप इसको देख सकते हैं, Pol Science HELP dot in यदि आप टाइप करेंगे तो वहां भी आपको लिंक मिल जाएगी एग्जामिनेशन गाइड की। ये सारे जो हैं आप इस तरह से मुझसे मिल सकते हैं, बात कर सकते हैं। वेबसाइट है, ईमेल है, इस पर बहुत सारे मेल मुझे आते हैं, आप भी लिखिए, मैं जवाब दूंगा। टेलीग्राम चैनल है, ट्विटर भी है। So good wishes for your examination. और एग्जाम के पहले मैं जो है दूसरी पेपर पे भी जो है एग्जामिनेशन गाइड और इस तरह के क्वेश्चन पेपर एनालिसिस और जो छूटे हुए कोई टॉपिक होंगे तो उसको लेकर के आएंगे। So good wishes, be happy and खूब खुश होकर के एग्जाम के लिए प्रिपेयर कीजिए। बाय।